Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं आईटीआई अलॉटमेंट के बारे में आपको बताने वाला हूं इस वीडियो पर। तो वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस वीडियो पर जानेंगे गवर्नमेंट आईटीआई आवंटन कब से होगा, कैसे आवंटन को देखना है, इसके बारे में इस वीडियो पर देखेंगे। सबसे पहले आपको गूगल पर टैप करना है परमेश्वरी मैम। मैम आपको सर्च करना है गूगल पर, इस तरह से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको दूसरी website Parmeshwari ma'am dot T E C H इसको आपको इंटर कर देना है। इस तरह से आपको वे वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अलॉटमेंट लेटर आपको देखना है तो यहाँ पर CG ITI Admission 2023, CG ITI Admission 2023 online form कैसे भरे, इसको आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से यहाँ पर पूरा ब्लॉग लिखा हुआ है, किस तरह से आपको किस तरह से प्रोसीजर करना है। आईटीआई का एडमिशन मेरिट के बेस पर होगा। ज़रूरी तारीखें यहाँ पर आप देख सकते हैं, पूरा आप पॉज डाउन कर लीजिए। तो यहाँ पर पहली लिस्ट कब आएगा इसके बारे में जानते हैं। आवेदकों द्वारा छत्तीसगढ़ ऑनलाइन पोर्टल में इच्छित संस्थानों तथा व्यवसायों को प्राथमिकता क्रम में चयन करते हुए रजिस्ट्रेशन करना। आवेदक रजिस्ट्रेशन करते समय सावधानीपूर्वक जानकारी भरे। आवेदकों द्वारा चॉइस लॉक करने के पश्चात किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं होगा। एक जून 2023 से 11 जून 2023 तक कर सकते हैं। उसके बाद आपका चिप्स द्वारा ऑनलाइन पोर्टल पर प्रथम सूची डिस्प्ले करना। संस्था द्वारा नोटिस बोर्ड पर आवेदकों की प्रथम सूची जारी होगा 15 जून को। तो 15 जून को आपके आवंटन लिस्ट शुरू हो जाएंगे। उसके बाद है आपका प्रथम सूची के आवेदकों का प्रवेश।
आवेदकों को प्रवेश के लिए निर्धारित की गई तिथियों में ही प्रवेश लेना आवश्यक होगा। यदि उनके द्वारा निर्धारित तिथि को प्रवेश नहीं लिया गया तो अतिरिक्त समय प्रदान नहीं किया जाएगा। 16 से 19 तक स्टूडेंट आवेदन यानी कि प्रवेश कर सकते हैं कॉलेजों में, इसके लिए अतिरिक्त समय नहीं दिया जाएगा। इस तरह से आपको ये प्रोसेस रहेगा। संस्था द्वारा प्रथम चयन सूची के प्रवेशित प्र, प्रशिक्षणार्थियों का डाटा चिप्स पोर्टल पर अपलोड होगा 20 तारीख को। तो ये चार प्रोसेस आपके इसी मंथ में होने वाला है। तो इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिए, पॉज डाउन कर लीजिए, स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। ये आपका प्रथम सूची इस तरह से रहेगा। यहाँ पर आप सारी लिस्ट देख सकते हैं, आपको देखने में कोई दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पर कुछ लिंक्स दिए गए हैं जिनके माध्यम से आप आवंटन सूची को देख पाएंगे। किस तरह से आपको देख सकते हैं। ये आपका सारणी दिया गया है। ऑनलाइन रजिस्टर करें, ऑनलाइन लॉगिन करें, तो आपको ये लॉगिन वाले को टैप करना है। ये कुछ और भी डिटेल्स आपको दिए गए, तो इनको आपको अच्छे से पहले रीड कर ले, ताकि ये पोस्ट को आप पूरी तरह से पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। आपको कौन-कौन से कोर्सेज है इसकी जानकारी मिल जाएगा, कौन-कौन से कोर्स होते हैं, मेरिट लिस्ट कैसे जारी होती है, क्या-क्या दस्तावेज लगेंगे आपको, तो ये सारी चीज़ें यहाँ से आप नोट कर सकते हैं। आवेदन पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, स्थायी जाति प्रमाण पत्र, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दसवीं की अंक सूची लगेगा, आधार कार्ड, स्थानांतरण प्रमाण पत्र और गैप सर्टिफिकेट और कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी आपको ज़रूरी रहेगा। तो इस तरह से पूरा आप वेबसाइट को देखेंगे। पहला अलॉटमेंट आपको देखना है। इस तरह से आपको पूरा डिटेल्स को चेक करना है। तो ऑनलाइन आवेदन, ऑनलाइन आवेदन को लॉगिन करने के लिए इसको आपको टैप कर देना है। इस तरह से आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और अपना पासवर्ड और कैप्चा कोड को फिल करके अपना अलॉटमेंट लेटर को चेक करेंगे। तो धन्यवाद। Watching for video, subscribe the channel.